हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं natural delight by Preeti और आज मैं दिवाली डेकोर के लिए कुछ और simple simple DIY ideas लेके आ रही हूँ। सिंपली आप कांच की बॉटल, जो भी आपके पास ग्लास जार है या कोई कॉफ़ी की बॉटल है, कोई जैम की बॉटल है, कोई सॉस की बॉटल है, आप उसको कलर करके लाइट की स्ट्रिंग्स भी डाल सकते हैं उसमें और बहुत ही ब्यूटीफुल डेकोर बन जाएगा। आपको मार्केट से कोई कॉस्टली लैम्प खरीदने की ज़रूरत नहीं है। जैसे मेरे पास ये ग्लास बॉटल है तो मैं इस पर ब्लैक ऑयल पेंट कर रही हूँ। आपके पास ऑयल पेंट नहीं है तो एक्रिलिक पेंट भी कर सकते हैं। एक्रिलिक पेंट के भी काफ़ी वीडियोस मैंने बताए हैं कि किस तरह से बॉटल्स पे आप एक्रिलिक पेंट कर सकते हैं। फिर कुछ भी डिज़ाइन आप दे दें इस पर। जैसे मैंने यहाँ पे पर्ल कलर लिया है, पर्ल कलर में थोड़ी शाइन होती है, तो सिंपल सिंपल डिज़ाइंस आपको बनानी है जो आपसे इजीली बन जाए। तो यहाँ पे हमारा फर्स्ट जो है बॉटल वाला वो देखिए रेडी हो गया है। एक और बॉटल का एग्जांपल देती हूँ। ये एक कॉफ़ी की बॉटल है जो ऐसे ही वेस्ट होती है कॉफ़ी पीने के बाद, तो उस पर भी मैंने ब्लैक ऑयल पेंट किया है और उस पर एक्रिलिक पेंट से डिज़ाइन किए है। मतलब बेस मैंने ऑयल पेंट लिया है और उसके बाद जो डिज़ाइनिंग कर रही हूँ वो एक्रिलिक कलर से कर रही हूँ। तो यहाँ पे ये बॉटल रेडी हो गई है। आप दिवाली पे इसको एज ए लाइटनिंग के लिए यूज़ करें और बाद में आप इसमें कोई भी मनी प्लांट वगैरह ग्रो कर सकते हैं। तो चलिए इसको यूज़ करना भी बता देती हूँ। ये देखिए लाइट की स्ट्रिंग्स है, ये बहुत ईजिली मिल जाती है और दिवाली तो वैसे भी लाइट का फेस्टिवल है, जब तक आप लाइटिंग नहीं करेंगे तब तक तो दिवाली का फील ही नहीं आएगा। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है इसका लुक। और लाइट ऑफ करके भी मैं आपको दिखाती हूँ कि अंधेरे में भी इसका लुक और ज़्यादा अच्छा लगता है। तो देखा ना हमने कितना ईजिली इसको ज़ीरो बजट में तैयार कर लिया, बिना कुछ मार्केट से कोई एक्सपेंसिव लैंप खरीदे हुए। एक और डेकोर आइटम आपको बताती हूँ मैं। इसके लिए वॉल पुट्टी ली है, उसको थोड़ा सा पानी से मिक्स करके डो बनाया और मेरे पास एक टिन के ऐसे बॉक्सेस थे, कोई भी बॉक्स आप वो ले सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे रेक्टेंगल शेप में पहले पुट्टी डो का लगाया था और फिर उसको ड्राई होने दिया। फिर उसके बाद ये सर्कल वाला ऊपर लगा रही हूँ, मतलब राउंड शेप में लगा रही हूँ, क्योंकि पुट्टी थोड़ा सा ऐसा होता है ना कि आपको एक एक स्टेप, मतलब ड्राई होने के बाद दूसरा स्टेप करना है। अगर आप एक साथ स्टैचू बनाने की कोशिश करेंगे तो नहीं बनेगा। और पीछे सपोर्ट के लिए मैंने एक बॉटल्स रख दी है ताकि ये पीछे की तरफ ना आए, क्योंकि ये थोड़ा सा पुट्टी और क्ले में डिफरेंस होता है, पुट्टी नीचे की तरफ गिरने लग जाती है। अब यहाँ पे ड्राई हो गया। ड्राई होने के बाद हम कलरिंग करेंगे और मैंने यहाँ पे कलर भी कंप्लीट कर लिया है। कलर यहाँ पे मैंने एक्रेलिक कलर ही यूज़ किए हैं। तो एक स्टैचू टाइप में बनाया है मैंने, राजस्थानी बॉय और वुमन, मतलब एक आदमी और औरत का स्टैचू बनाया है। और साइड्स में भी मैंने कुछ कलर्स डाल दिए हैं इसके अंदर और कलर कर दिया है। तो यहाँ पे ये एक डेकोर आइटम रेडी हो गया है। अब आप इसको बहुत अलग अलग तरीके से यूज़ कर सकते हैं। देखिए कितना कलरफुल और कितना सिंपल है इसको बनाना। अब मैं आपको बताती हूँ इसको यूज़ करने के तरीके। जैसे कि आप सबसे पहले तो दिवाली है, तो दिवाली पे आप इसके अंदर लैंप या दीपक वगैरह कुछ भी रख के आप इसको रख सकते हैं, तो बहुत ही सुंदर लगेगा। इसके साथ ही अगर आप कैंडल वगैरह नहीं रख रहे हैं तो आप इसके अंदर कोई भगवान का स्टैचू, जैसे मेरे पास यहाँ पे गणेश जी का स्टैचू है तो मैं गणेश जी का स्टैचू रख के बता रही हूँ।
कोई भी भगवान का स्टेचू रख दें और उसको साइड में फ्लावर्स वगैरह से डेकोरेट कर लें। रियल फ्लावर है तो रियल फ्लावर से कर लें, नहीं तो इस तरह के फ्लावर्स भी मैंने आपको बनाना बताया था कि पॉलीथीन बैग से किस तरह से हम फ्लावर्स बना सकते हैं, तो वैसे भी आप डेकोरेट कर सकते हैं। दिवाली के बाद इसको आप एज ए अपनी ज्वेलरी रखने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। मीन्स कितना मल्टीपर्पज़ हो गया ना ये, आप दिवाली पे ऐसे डेकोरेट कर लो और दिवाली के बाद इसको इस तरह से आप यूज़ कर लो। तो बहुत सिंपल सा DIY है और इस तरह से वेस्ट जो हमारे पास बॉक्सेस होते हैं उनका भी यूज़ हो जाएगा। तो इसके साथ ही हमारा ये दिवाली डेकोर आइटम कंप्लीट हो गया है। ये लैंप जो मैंने आपको फ्लावर शेप में कैंडल बनाना बताया था वो भी आपने वीडियो देख लिया होगा, अगर नहीं देखा है तो भी आप देख लें। और ये वाटर कैंडल भी आपके साथ मैंने शेयर की थी। ये वाटर कैंडल वही है जो मैंने पहले बनाई थी, मतलब आप उसको 2-3 दिन पहले बना के भी रख सकते हैं। इनफैक्ट मेरे तो यहाँ पे 10-15 दिन से बनी हुई है, तो आप पहले दिवाली से 1-2 दिन पहले भी बना के रख सकते हैं अगर सेम डे आपको टाइम नहीं मिल रहा है। इसके साथ ही एक चीज़ और बताती हूँ, जो फ्लावर वाला कैंडल है ये आप प्लास्टिक बॉटल से भी बना सकते हैं, लेकिन बस उसमें यही रहेगा कि आप रियल कैंडल उसके अंदर नहीं रख पाएंगे। आप जो बैटरी ऑपरेटेड कैंडल है वो आप उसके अंदर रख दें। तो I hope आपको छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Okay bye.